आप देख रहे हैं तीर्थंकर चैनल जैन धर्मका उद्गोश मुझां उलसके खालाइब भीकोर सुब ध्यान में लव लेन हो जब घाट विया चारो हने सरवग्य बोद विरागता को पा लिया जब आपने उपदेश देहित कर अने को भव्यनेज सम कर लिये रवि ज्यान जोती प्रकाश डालो बीर मेरे भी काउन नमोकारं अरिहंतानं कहे बसे धानं आयर्यव जायानं लोयं मियसब साहूनं मरे देवाजी देवस्री पाशनार्थ भगवान की मरे सी चंद प्रभू भगवान की अचारी चारी चारी चक्वर्टी सी सान्थी साघ्गी महराजी गई जे आज का दिन हमारा उत्तम त्याग धर्व त्याग किसे कहते हैं और दान किसे कहते हैं दान का अज क्या होता है और त्याग का अज क्या होता है दान बाहर का है और त्याग अंत्रण का होता है जिस पकार हमारे सरीर में कहीं फोड़ा हो जाता है और उसको हम बाहर से क्या लगाते हैं बाहर से मलम लगा देते हैं और अंतर में गोली खा देते हैं तो दान हमारा बाहर का उप्चार है जो मिने ट्यूप लगाई है और गोली हमारी अंतरं का काम है जो अंतरं से भाव को नश्ट करती है कि आपका नाम है देने के बार नाम न ले स्वयम को भी पता न चले कि मैंने क्या दिया मंदिर में आते हैं गुप्ट जान की पेटिया रखी रहती है चार आदमे सामने देखते होंगे ना तब जेव में हाट डालते हैं और गिनते हैं कि इसका है कि पचास का है कि पांच का है कि इसका है सब को दिखाते हैं कि मैंने बीस रुप्या गुप्त जान में डाला ना तुम्हें पता सदे और ना दूसरे को पता सदे अपने आप को यह पता नहीं चालेगा तो आप अपने आप को भी बाहर कहें कह सकते नहीं कि मैंने क्या किया इसलिए हमारे आचार कहते हैं दार छपा छपा के रही दार छपा छपा कर करना चाहिए है जितना छपा के करोगे हमारे आचार कहते हैं पुन्य छपा के करो और पांप को प्रजब कर दू हमारे से कोई पाफ हो गया है तो दस आज भी से कह दो ति मेरे आज ऐसा काम हो गया वो क्या है दस के पाफ पहुंचेगा आपका पाफ स्वेम हलका हो जाएगा आपका मन भी हलका हो जाएगा अगर पुन्य करके हम दस को कहा तो पुन्य में दस में बटवारा हो जाता है इसी दिए आज की लाइने कितनी सुन्दर लिखी हुई है जिन्वारी में दान चार परकार चार संग को दीजिए धन बिजडी उनहार नर्भा उला हो दीजिए कि चार पकार का दान जानते हो कि अहादा जोशात दान अभयदान चार पकार का दान होता है और इसह चहार पकार का दान किले को दिया जानता है डि़ि उब्र है तुर्ब भीजी संग को डिच है तुर्बी पशन के सगम जarch पर सक है बंबた भीव आ शुद्विजी संग चेसे जो चार पकार के दान है य데 चतुर विजी संग को दिया जाता है कि साधू को आवेड़न क्या दोगे आप आहातान तो आहातान जानते हो, और सतन दवै दे दिया आपने, ज्यानदान सास दे दिया, अभैदान किसे के से हैं अभैदान क्या दोगी फ्रम्साला बनवाना चागि भोट बनवाना और उनमें सादूओं को ना करके विराजमान करना यह अगर ठंडी में सादू आज इस पंश्रमकाव में नजी चर्थर अगर बैठ जाएंगे तो सुबह क्या होगा आज ही इस हैनन में गेट के महीने में अगर पहाड पे कही सादू रह गए तो क्या होगा दिन भर तपन तो कहते हैं सादू को अभैदान यही है आज इस पंश्रमकाव में धरमसादा बनवाईए चाली भोन बनवाईए उसमें राकर के सादू को बेठाएए यह उनके लिए अभैदान का करने ड़िए ऐसे चारोंपरकार के दार सादू को चारोंपरकार के सादू को जो दो अगर हमारे मन में वाओ पैदा हुए सादू को आहार दान देते है एक घर का आदमी दूसरे घर में सादू को दान देने जाता है जहां बहुत सारे चोके लगते हैं छोटे छोटे गाउं में दो सादू कहां गए दो सादू कहां गए एक सादू कहां आए तो दूसरे चोके वाले एक दूसरे के चोके में जाकर के आहार देते है इर्शा से इसके पास पैसा होता है उसे मान होता है तो सामने मादे को क्या कहते है तुमने क्या चोका लगाया तो मेरे घर प्याना आहार देने के लिए देखना सादू को क्या-क्या दिया जाता है, सादू को आहार कैसे दिया जाता है अरे भाईया हमारी यहां यह भी कहा है, कि जिए सक्षी प्रबाट जितने सक्षी है जिसके घर में तो उस रोप से आहार देता है तुम्हारे गर में भोष सकती है तुम अच्छा साहर दो एक राजा के यहार होता है एक स्रावक के यहार होता है अगर इर्शाष्य हमने आहर दिया है तो क्या होगा जितना दिया तब बेकार है प्रत्यक प्राने को धान का बड़ा महर्त कहा वेया है लेकिन त्याग के साथ दान होना चाहिए त्याग को सबसे बड़ा मन के विकर्प को दूर करना है मन में जो हमारी इशादी के भाव होते हैं अने प्रकार के परणाम होते हैं अने प्रकार के विचार उत्मन होते हैं उन सब को त्याग करना ही दान का फ़त देखिए जम्बु स्वामी एक सेट के रड़के थे कुन थे? राजा के नहीं थे वो? जम्बु स्वामी एक सेट के रड़के थे उनकी माता ने उन्हें कितने लालन-पालन से पाल करके बड़ा किया और जब जम्बु बड़े हो गए उनको बैरागी के भावना जादमिन भगई बैरागे होने से उन्होंने अपने माँ से कहा कि मुझे तो अब दिख्षा लेनी है लेकिन माता का इतना राग था उन्हें उनको बाहर जाने नहीं दिया और क्या किया आठ लड़कियों से उनकी शादी करें माने सोचा कि जब शादी हो जाएगी तो यह रागी बन जाएगा तो घर छोड़ करके नहीं जाएगा लेकिन जब मुझे तो बैरागी बन चुके थे माता के कहने से उन्होंने शादी की लड़कियों से पहले ही उन्होंने कह दिया था तिजे को हमारा लड़का बहरागी है लड़कियों ने कहा इसकी चिंटा आपको करने की नहीं है जो होगा वो हम समादेंगे आठो लड़कियों से जम्मु स्वामी की चानी करा ली गई रात्री में आठों लड़कियों सामने बैठ गई और जम्मु स्वामी भी अपने प्रंग के उपर बैठ गई एक एक कथा एक एक राद्यून से चानी उन्हें कहा एक एक आठ लड़कियों थी एक कथा जम्मु स्वामी से राग भरी बातों से उन्हें बहलाने का पुर्शार्ट किया परंतु एक एक राद्य को उन्हें जम्मु स्वामी ने बैराग की भावना बनाते हुए एक एक कथा उन्हें कहते चले गए आठो राद्यूने आठो जरत से राग भरी बातों से उन्हें बिगाने का बहर पुर्शार्ट किया लेकिन जम्मु स्वामी अचल रहे माता उनकी दर्वाजे पर बैठी बैठी सब बाते सुन रही थी कि मेरा बेटा रागी बनेगा कि बैरागी रहेगा उसमें बड़ी चिंटा थी वो दर्वाजे के पास बैठ करके सुनती रही यह सारी चिजे रात जिमें महल में हो रही थी एक चोर आ गया और सारे घर के कमरे खोल करके बहुत सारा धन इकठा करके आंगन में इकठा कर लिया चोरी करके चोर ने बहुत सारा धन इकठा कर लिया चोक में ना करके और सेठानी साब चीज बाहर बैठी बैठी कुर्शी पर देख रही थी जब चार मजीब प्राट्यकार और चोर भी उन सब बातों को सुनता रहा आखिर जब चोर सारा मार लेकर के बांधा और जाने के लिए तयार हुआ तो सेठानी नीचे उतर की आगई और उसने कहा भाया चोरी से कोई मतलब नहीं यह सारा माल मैं तुझे तुन्हे गश्री बा लिए मैं तेरे सिर पे रभ देखा हूं लेती हूं तुझ ले जा क्योंकि अब इस धनका मुझे क्या करना है मेरा कुछ तो जब बैरागी बना है दिख्षा लेने जा रहा है तो धनका मैं क्या करूंगी जितना चाहिए उतना तुझ ले के जा देखिए देने वाला दे रहा है लेने वाले के परनाम क्या हो रहे है चोर का मन में विचार उत्पन हुआ इतने सारे वैभाव को छोड़कर एक इकड़ोटा पुट है जब इस धन को छोड़कर के वैरागी को धारन कर रहा है सारे परिकल परिवार का क्या करता है सारे दन वैभाव का त्या कर रहा है और मैं इसको छोड़ी करके दे जा रहा है जो जब इकड़ी अपने वैभाव का त्या करता है और मैं इस वैभाव को दे जा करके क्या भोग पाऊंगा तो सोची त्राते काल क्या हुआ चोर भी बेरागी बन गया आठो रानिया शेठानी जंबु स्वामी और चोर सब ने जाकर के क्या किया दिगंबर भेश को धारण किया और आरिकाएं बन गई चोर ने मुझे बन गया आप सोचे तो क्या चीज है धन है बिजली मुनहार है जैसे बिजली चमकती है एक समय के दिखाई देती है दूसरे समय नष्ट हो जाती है इसी प्रकार ये धन भी हमारा कैसा है जब तक है लाहो नीजी धन बिजली मुनहार नरभव लाहो नीजी मनुचर पाया है तो उस धन का क्या करो है क्या करो है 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 जब आपके पार सेंट अप्टक कर रहो है कभी चरा जाए कभ पुनिशीन हो जाए तो ये वैभो हमारा सारा नष्ट हो जाए आपने बहुत सारी कशाएं पड़ी होगी चपन चपन करोर की दिनार वाले व्यक्ति भी प्रत्यकार भीक मांगते हुए दिखाई दिये तो जब तक है कि कहने में आता है धन बुरा बहुत बहुत धन बुरा है भला कईये दिन पर उपकार सो धन बुरा है पाप का कारण होता है धन्वार व्यक्ति व्यस्नी बन जाता है परंतु धन भला भी है क्योंकि दान दो पर का उपकार करो धन के बिना दान नहीं और धन के बिना उपकार नहीं इसे धन खाले खरआ भी नहीं है धन भला भी है उपकार के लिए भला है इसे दिए प्रत्यक मानों को सोचना चाहिए हमारे कव्यों ने जो जो राइनों में बहुत सुंदर कहा है कोई दे करके मरता है कोई मर करके देता है कोई मर के छोड़ जाता है कोई दे करके मर जाता है देखिए जब समाधी होती है किसी की उसको नमो कारमंद सुनाया नहीं उसके पात भूर धन्था किसी को दिलाया नहीं और बिचारा हाय हाय करते हुए प्रान छोड़ दी और मरने के बाद क्या करते हो तीसरा करते हो तेर्मा करते हो क्या करते हो तो निफापा करना के लाते हैं यह इतना वहां देंगे इतना वहां देंगे इतना वहां देंगे अरे मैं या बार में देने से क्या होता है उसके हाथ से जुनाते, कि पिता जी ये सारी चीजे आप दान कर जाओ, तो उसका फर उनको मिलता, अब बार में तुमने सारी जगह दिफाफा बेजे, तो उसका फर किसको मिला, ना तुम्हें मिला, ना उनको मिला, क्योंकि आपने बाप की नाम से दे जा है और बाप तो चला गया तो जिसी के नाम से दिया फर उसी को दिलेगा लेकिन तुमने मरने के बाद दिया ना उसका पर पिटा को लगा और ने तुमको लगा कोई बेकार हो जो कुछ करना है अपने हाथ से तरके जाओ इसी दे कहा है कोई दे करके मरता है कोई मर करके देता है जरा से फर्क से बनता है ग्यानी और अग्यानी अगर धन ही तो सब कुछ है तो धन वाले बनो दानी अगर अपू ये से नहीं निकला तो क्या होगा? अगर अपू ये से नहीं निकला तो सड़ जाएगा सब पानी सब सड़ जाता है कोई काप नहीं आता है सारे कुछ होगा पानी नहीं निकला तो सारे कुछ होगा सब बंद हो गए सड़ करके नश्ट हो गए इसलिए ये लक्षमी भी आपको क्या कहती है ये लक्षमी जब आपके तिजोरे में बंद हो जाती है और आपने उस तिजोरों का चाला ही नहीं खोला जब से आई तो उसको बंद करके रखा जो पैसा किसी को डान में आपने नहीं दिया तो बंद लक्षमी भी क्या कहती है पसीने से धमरा जाती है तो बंद बंद लक्षमी पसीने से धमरा जाती है तो वो भी यह कहती है किस जिन धर्वाजा खुले और किस जिन में चली जाओ इसे प्रकार से जब तक आपका पुन्य है आपके साथ में खूब खाओ खूब खिगाओ खूब खर्चो खूब दान दो दान से कभी लख्षमी समात हो सकती नहीं है दान से जितना कुये से निकालोगे उतना क्या होता है सीर आती है, कुये में सीर आती है जितना निकालो उतना फिर भर जाता है इसी प्रकार जितना तीजोरे से निकालोगे उतना फिर कहीं न कहीं पुने से आपके पास आई जाएगा दान से कभी लखने सवाब तो हो सकती नहीं है इसलिए दान के साथ-साथ त्याग की भावना रखो कि जो कुछ मैंने दिया भूल जाओगे अगर बार-बार उसका हिसाब लगाओगे मैंने उसको इतना दिया इतना दिया इतना दिया तो 24 घंटे आपके अंदर क्या सदेगा है आठ ध्यान हो जाएगा मैंने इतना खर्च कर दिया इसलिए दान वही कहलाएगा तो देने के बाद नाम ना हूँ आज बोड लगवाते हैं बोड बड़े यह मंदिर मेंने बनाया अगर वह मंदिर आपने मान के कारण बनवाया है बोड की एक्षाओं से बनवाया है तो वह दान आपका फल नहीं देगा लेकिन बोड लगवाओ किसके दिये किस भावनां से लगो कि आने वाली पीड़ी यह सोचे कि मेरे जादा पर जादा यह काम कर गए मुझे भी यह काम करना है अगर इस भावना उसे आपने लगाया है तो जितना दान नहीं दिया उससे सवाया आपको पुन्य होता है वो चार पकार का दान देने वाला मानों कहां जाता है कहां जाता है भोग भुमिय को प्राप्त होता है वो तीन पद्य की आयू को वहां भोग कर वहां के भोगों को भोगता हुआ मरण करके स्वरग में जाता है और दो सागर के भोग को वहां भोगता है तो कहता है दान डबल देता है दान से क्या मिलता है डबल को मिलता है पहले तो भोग भुमिय का सुख भोगो और फिर स्वरगों के सुखों को भोगो और फिर मानों जीवन में आ करके टक्रवर्थी जैसे बंद को प्राप्त हो जाओ और यहां करके पुन्य पिर दान करो हमारे यहां कहा है पुन्यान बंदी पुन्य होता है और उससे कर्मों का फिर निज्रा करके दिगंबर भेश को धारन करके मुक्षपद को प्राप्त होता है तो आप सोचिए दान जीवन का सार है और त्याग मुक्ची का मर्ग है त्याग से मुक्ची का मर्ग मिलेगा और द्याग से संसार के भोग मिलेंगे त्याग और दान में बहुत अंतर है कहने के लिए एक है लेकिन दान बाहर से होता है और त्याग अंतरंग से होता है जितना हम त्याग करेंगे उतना ही हमारा मुक्ष मार्ग प्राप्त होगा इसलिए सभी को आज की भावना आज का धर्म है चिंत्वन में देना चाहिए कि जो कुछ हमने दिया है जो कुछ किया है वे सब हमारा निजहार्थ दीजे साथ दीजे खाया खोया बह गया देखिए हम तो जहां भी रहते हैं एक ठादी रखवा देते हैं पराप कि आज त्याग धर्म का दिन है जितना भी आपके पास जो भी आप जान कर सकते हो त्याग कर सकते हो उस पराप में डाल दो अगर यहां नहीं रखी गई है तो आप गुप्त भंडार में जितने भी आप के सकती है पास रुपया दस रुपया, बीस रुपया, पचाशा सो रुपया, जितने आपके सकती है अज गुपत दान के अंदर ट्याग करके जाना है कि हमें भी आज इसकी भावनों का प्राप्त हो बेले बादिनार्ड भगवाने की, बेले अर्मां सागर जी तीर्थि पवीत्रम जन्मा विशेक्रत निर्मलिगात्रम पद्मे सरोवर मद्धि गजेंद्रम पावापूरि माहा वीरी जिनेंद्रम देवादी देवसासन नाइक फग्मान महावीर स्वामी की चारी चक्रवर्थी आचारी सांती सागर्जी महाराज की वासल रतनाकर आचारी वीमल सागर्जी महाराज की संस्रोमणी आचरी स्रीक्षवाड धर्म सागर्जी महराज की राष्ट संताचरी स्रीक्षवाड विद्यान जी महराज की मर्यादाश शुष्रतम आचरी भरस सागर्जी महराज की आचरी स्रीक्षवाड सुत् सागर्जी महराज की काम एक नंबर में करना चाहिए या दो नंबर में अभी माता जी ने आपको बताया कि आज का जो दिन है वह है एक नंबर और दो नंबर का काम है ऐसा कैसे? एक नंबर का क्योंकि त्याग जो होता है वह एक नंबर में होता है त्याग एक नंबर में होता है क्योंकि आप किसी से त्याग नहीं करा सकते त्याग स्वेम करना पड़ता है स्वेम के दुबारा त्याग होता है दूसरे की जरूरत नहीं है मेरे पास कई मैलाएं आती है बोलती है माराज इस सराब पीते हैं इनकी सराब छुडवा दो मैंने के भई जब तुमारी नहीं सुनते मेरी सुनेंगे क्या उले ऐसे कैसे माराज जब साधी होती है तो मैलाएं छेवार चलती है आगे तो जेंडसों को एक वार नहीं छेवार माननी पड़ती है इनकी लेकिन त्याग जबर्जस्ती से नहीं होता है हमारे आच्यरिभगवन ने किसी से जो है त्याग किसी से नहीं का भी तुम ये छोड़ो ये छोड़ो नहीं तो वो कहते कि जयना में जो है माराज हम तुम को ही छोड़ते हैं बगवान को छोड़ते हैं घर को छोड़ते हैं गरंतों को छोड़ते हैं लेकिन जो सराब पीता है उसकी दसा क्या होती है जिन जिन ने सरापी जिन जिनों ने सब्त वैसन का प्रियोग किया उनको दुवार जो है दुर्गती का दुवार उनके लिए खुला रहा जिन जिनों ने इनका त्याग किया उनके लिए मुक्ती की दुवार खुल गए निर्णे अपने हाथ में है कि हमको कहा जाना है यह मनुष्य परियाय मिली है और मनुष्य परियाय देखो वहाँ पर क्या नहीं यह पी के पढ़े एक मनुष्य परियाय जिन्दगी कहा जाता है कि यह जीवन जो है 84 लाक यूनियों में इतना समय बिताने के बाद कहीं मिलता है यह मनुष्य योनी पुन्ण से मिली है या पाप से मिली है कितना पुन्न किया होगा तब एक मनुश्योनी मिली है और उसके लिए रशना की इंद्री के लिए हम अपने इस जीवन को कितना अन्मोल है इस आत्मा की कीमत को लगा सकता है मेरा भगवान कहीं बाहर नहीं है लड़ते हो पूजा की में तूने ये चड़ा दिया तूने ये चड़ा दिया तूने ये चड़ा दिया यहां तुम कुछ भी चड़ाओ कोई फरक नहीं पड़ता इनका तो जो होनाता हो गया अब सोचो कि अपना क्या होगा ये तो हमारे सादन है साद तक पहुचाने के लिए मेरा भगवान यहां विराजमान है अब सोचो कि सुवे से साम तक इस भगवान को क्या चड़ाते है कि हम भख्ष अबख्ष किन किन चीजों का हमने त्याग किया है इस भगवान को जो है सुवे से साम तक हम क्या चड़ा रहे है कितनी मर्याद ते चीज खा रहे है बजार का हमारा त्याग है के नहीं है तो यहां से ज़्यादा यहां की चिंता करो यहां तो तुम चड़ा होगे माली ले जाएगा लेकिन यहां यदि जरासा भी गलत चड़ गया आचरी भगबन कर्म अकाउंड में जो है अवक्ष भोजन करने वाले का नो कर्म नरगती आ दिये है अवक्ष खाएगा तो वो नरगतीयों में जाएगा यदि हमने अवक्ष का नहीं त्याग किया तिर्यंच गती में आप नहीं कर सकते त्याग क्योंकि वहां रोटी नहीं बना सकते बताया था ना कि किसी के ठेले पे मुँ मारा तो डंडे पड़ जाएंगे वहां तो बहुत कम ऐसा कोई मिलेगा भब जीव जितने पसू है उनका अधिकतर बोजन मासा हर है लेकिन कल हम लोग बैठे बैठे यही चर्चा वहां धर्मसाला में एक बिल्ली है तो बिल्ली आके वहां बैठ जाती है तो छुलक बोली कि दूर जरूरी नहीं है कि वो बिल्ली मासा हार ही हो मैंने का उसे तो अपना पेट भरना है यदि राजू ने उसे दूद पिला दिया तो वो मास नहीं खाएगी और यदि दूद नहीं मिला तो उसे पेट भरना है पर कुछ भी खाएगी सेट अमर्चन जैसे हर ब्यक्ति नहीं मिलेगा जिस मासा हर को जो है सेर मासा खाने वाले सेर को जो है जलेवी खिला दी कितने जो है कुटे जो है घर में रहकर रोटी आदी खा रहे है छूट गया उनका मास और यदि नहीं ये सादन होते तो उखाते रहे लेकिन उनके पास बिवस्ता नहीं है लेकिन हमारे पास तो बिवस्ताएं है फिर भी क्या कर रहे है लोग कह रहे है कि अंडा क्या है साका हरी है अब बताओ कि अंडा साका हरी है ये मासा हरी है है मासा हरी है और आप आप क्या हो साकाहरी क्यों? क्यों? क्योंकि आप क्या नहीं खाते? मास नहीं खाते? इसलिए आप क्या हो? साकाहरी अंडा किसको खाता है? अंडा किसको खाता है? तो वो भी क्या हो गया? वो भी क्या हुआ वो किसी को खाता तो नहीं है लेकिन जो है आपके अंदर क्या है आपके अंदर क्या है जीव यदि आपको कोई खाएगा तो क्या कहलाएगा तो तो जो अंडा खाएगा, वो क्या कहलाएगा, तो जो अंडा खाएगा, वो मासाहरी कहलाएगा. हमें खिन चीजों को जिस कुल में जनम लिया है ऐसी चीजों को तो हमें जैन कुल में अवक्ष बस्तुओं का नाम ही नहीं लिया जाता था नाम लेना ही पाप समझा जाता था ऐसे संसकार हुआ करते थे इसलिए त्याग एक नंबर में होता है और त्याग स्यम को करना पड़ता है दूसरा त्याग नहीं करा सकता है क्योंकि जबर जस्ती से यदि हम कोई चीज़ त्याग करा देंगे तो तुम लग जाओ वे साइट से जाके हमने तो महराज महराजने कहा था पर जो है महाराज कहरे था हम तो हमने तो कुछ को च्वो negativity नीए हमने अंदर से बस कहर दिया था कि कहना में जो है एक बाए ऐसा हुआ धर्म्साकर्जी महराज को हार देने के लिए तो महाराजने कहा कि हां भई महाराज ने आर ले लिया अब वो जाके जो किया नामे लग गया महाराज हमने जीवन बरका थुरू किया था महाराज को भी धोका था दूसरा है दान और दान त्याग जवरजस्ती से नहीं होता और दान भी जवरजस्ती से नहीं होता जो जवरजस्ती से होता है उसे धंदा क्या किसी को तू बोली बड़ा क्या मतलब हो गये जो मागा जाए वो चंदा और जो हाद जोड़ कर दिया जाए वो ए दान कहलाता है दान स्वै और पर का कल्यान करने वाला है इसलिए दान दो नमबर में होता है आप अकेले दान नहीं कर सकते दान के लिए दो चाहिए एक लेने वाला दूसरा देने वाला दो नमबर में हैं पर दो नमबर का नहीं होना चाहिए दान दो नमबर में होना चाहिए दो चाहिए पर दो नमबर का नहीं होना चाहिए क्या टेक्स नहीं बरा मंदिर में हमने छत्र दे दिया दो नमबर का पता चला कि चोरी हो गई दो नमबर में आये तो दो नमबर में गया ध्यान रखो मंदिरों में इसलिए चोरी होती है दो नमबर के माल की एक नमबर के माल की चोरी नहीं हो सकती है दान दान के चार भेद है समदत्ती दान पात्र दत्ती दान करुणा दत्ती दान अनुभे दत्ती दान सम दत्ती दान किसे कहते है जब बच्चे का जन्म होता है तब दस दिन का सूतक लगता है दस दिन के सूतक उस घर में कुछ भी नहीं होता ग्यारवे दिन जो है पहले विधान होता है पिर यहां से गंदो तक ले जाकर घर में पुन्य वाचन किया जाता है धूप के साथ जो है मंतर की घर की सुद्धी की जाती है तब उस घर का जो है सुद्धी करण होता है बारवे दिन बच्चे का नाम करण किया जाता है जैसे भगवान की जो नाम है उनके चिट आदी बना कर जो है और फिर बच्चे का नाम करण गया है नहीं तो टिल्लू पिल्लू कछू रखो ऐसे नाम करण नहीं होते हैं नाम होना चाहिए मैंने आपको पहले भी बताया है कई बार कि आपकी आदी में हुए इसलिए आपको आदी कहते हैं आपने अंतरंग बेरंग सत्रु को जीत लिया है इसलिए आप अजिते हैं आपने हर असंभव काम को संभव कर दिया है इसलिए आप संबग, ऐसे 24 भगवान के नामों की एक सार्थ तक दाए फिर साधर्मी भाईयों को उपहार देते हैं, भूजन कराते हैं, इस समदत्ती दान है जो समान आप लोगों के ब्रत हैं जो समाज में जो हम लेंदेन करते हैं वो समदत्ती दान कहलाता है जनम का मरन का कोई खतम हो गया बारा दिन का पातक लगा अब बारा दिन घर में चूला भी नहीं जलना चाहिए क्या बारा दिन तो के भूंके मरना चाहिए रिस्तेदारों के घर से आता था पडोसी के यहां से आ जाता है पर उस घर की जब तक सुद्धी नहीं होती तब तक क्या ना में कुछ लोग कहते हैं मिर्ति भोज तेरवे दिन जो है पहले बिधान होता है और बिधान होने के बाद साधर्मी भाईयों को बुलाया जाता है उन्हें भोजन कराया जाता है मंदिर में दान दिया जाता है भोजन कुछ लोग कहते हैं तेरवी का खाना मिर्ति भोज है तेरवी का खाना मिर्ति भोज नहीं है मरन का जो है समदत्ती दान है बिना दान के घर की सुद्धी नहीं होती है लेकिन तेरा दिन से पहले उस घर का पानी भी यदि कोई पीता है वह मृत्व हो जाए आज तुम दो दिन में तीन दिन में तेरी भी कर लेते हो इस सब गलत है तेरा दिन तक उस घर में चूला नहीं जलना चाहिए वह आज कल तो रसोईया रसोईया खुल गए हैं वहाँ से बुकलो लेकिन घर में आज कल तीया तेरी वहीं कर दी निवटा दी है सब जो समाज की विवस्ताएं है जो आचारियों ने जो विवस्ताएं बनाई है सूतक पातक गरंतों में बढ़ना नहीं वैसे तो जो है यह आज परंपरा चलने लगी बारा दिन की छत्रियों का जो है बारा दिन का पातक होता है ब्राहमणों में तेरा दिन का वैसे ओं में चवदा दिन का और सूत्रों के लिए पंदरा दिन का इस प्रकार से जो विवस्ता है पर आज दुआ तेवर पदा ने क्या क्या करते तुम जानो सुतक पातक वाला मंदर में प्रिवेश नहीं कर सकता मैंने चटाई नीच हुई मैंने चौकी नीच हुई अरे मंदर में प्रिवेश तो कर गया मंदिर के गेट से लेकर सिकर तक पूरा मंदिर की सुद्धी होती है मंदिर में प्रवेश नहीं करता क्योंकि वो सूत्र के समान है इलिश से लिए मानिस्तम बनाया गया है सो हात दूर से दर्सन करना चाहिए सूतक पातक के समय इब वस्ता है कुछ लोग तो कहते कि आहर दे जाते एक जब वो लेकि वो महराज को आहर दे दिया भाई उनको दे दिया मेरे को नहीं चाहिए जो विवस्ता है यदि उन विवस्ताओं को ये कानून है और जो कानून को तोड़ेगा वो धंडित होगा यदि आप लालवत्ती को पार कर जाओगे तो आगे जाके चालान होगा ऐसे ही यहां करमों का चालान छोड़े नहीं जाएगा जो विवस्ताओं हैं वो विवस्ताओं हमारे बुजुर्गों ने जो बनाई है पड़े लिखे नहीं थे कोई बात नहीं लेकिन अकल थी आजकल तुम लोग पड़े लिखे होकर भी जो एए अकलदार नहीं लगते और जो है चोथा परण बिभा सादी तो सादी में जो है उसमें भी बिदान होता है यह सन्यास जीवन की दिच्छा है वे तुमारी गरस्त जीवन की दिच्छा है पूरा बिदान होता है सित्व साक्षी अरिहंत साक्षी गुरू है या नहीं है गुरू साक्षी प्रतक्च्या परोप्च में पंच साक्षी समाज की साक्षी में नहीं तो किसी को भग गग गए, किसी को साथ भगा लाए। गुड़ा-गुड़ियां का खेल तरह हुए। आज किसी को भगा के लारे किसी को, कंबरी में बैटके साधी नहीं कर सकते। अगनी साक्षी इन सब की साक्षी में ये साधी होती ग्रस्त जीवन की दिक्षा है सा यानी साथ दी यानी दिक्षा जीवन बार एक दूसरे का साथ निवाने की दिक्षा का नाम साधी है ऐसा कोई वो नहीं है खेल आज कल ले कल तलाग एक बार साधी हो गई दोबारा जो है उस कणिया की दूसरी साधी नहीं हो सकती एक को छेड़के जैसे दूसरी कर ली वर वैश्या के समान है पुनर्विभा नहीं हो सकता यदी जो करता है वह दान पूजा करने का अधिकारी नहीं है वेदान पूजा नहीं कर सकता इसलिए साधी कहा करना किस में करना अपने बरामर वालों में करना चाहिए अपनी समाज में करना चाहिए और उसके बाद रिष्टेदारों को बुलाते हैं उन्हें भूजन कराते हैं उपहार आदी देते हैं ये सब जो है समधात्ती दान के अंदर आता है करुणा दान पच्छियों को दाना डालना गरीबों को रोटी खिलाना जो है किसी की हेल्प आदी लेकिन ध्यार रखना कुछ लोग तो क्या करते बिचारी महाराज महाराज विचारी नहीं है जो तुम चारा डाल दोगे जो महाराज पर तुम करुणा कर रही हो महाराज करुणा के पात्र नहीं है पात्र है परमेश्टी है परमेश्टी को दान देना तो बहुत बड़ी बात है उनके दरसन मात्र करने से उचकुल की प्राप्ती होती है लेकिन किसी जैन भाई की आपने हेल्प की आज जैसे कोरोना चल रहा है कोरोना में जिसको कहना में काम दंदा नहीं चल ला है अपने पता चले कम से कम आप उसे काम दंदा नहीं दिला सकते मत दिलाओ लेकिन कम से कम जो है उसके रोटे पानी की तो विवस्ता कर दो कि क्या ना में वो कह नहीं सकता ऐसे कितने जैनी होंगे जो आज जो है सुबह खाले तो साम की विवस्ता ही नहीं है सीने में गम हो कितने ही भारी मैफिल में मुश्कराना ही पड़ता है जिने जलने की असनते वो पर्वाने कहा जाए सुनाना भी उन्हें मुस्किल सुनाने किसे जाए किसे अपने दिल की बात कहें कोई सुनने वाला ने उसके बाद पातरदान किसको कौन है पातर तो जो महाव्रति मुनी आरिका उत्तम पात्र छेडाला कारने मुनी आरिका को मध्यम पात्र में रखा है तिर्थंकर आदी रिद्धिधारी आदी ऐसे उत्तम पात्र में और जो है ब्रति आदी उनको जगन पात्र में ऐसा भी है जिनोंने त्याग आदी कर दिया है घर आदी का सादू संगों में आकर रहते हैं ब्रत आदी ब्रमचर ब्रत आदी लेकर रह रहे हैं उनको भी जगन पात्र कहा है जिनोंने एक प्रतिमा से लेकर छुल्लक एलक तक जो है मध्यम पात्र है और जो है आरिका और मुनी राज इनको जो है उत्तम पात्र का है कुछ लोग क्या करते है बोले कि आरिका माता जी का पांचवा गुनिस्तान है इसलिए जो है वो मध्यम पात्र है चर्णान योग गुणिस्तान को नहीं ये कर्णान योग की विवस्ता है चर्णान योग आरिका माताजी महाब्रती है महाब्रत के संसकार किये जाते है महाब्रत का पालन करती है तो उनको भी जो है उसी उत्तम पात्र में रखा है अब आज समस्या ये है चोका कौन लगाएगा गुरु जी आए हैं आफ़त लाए हैं मारा जा गए आफ़त आगई प्रदान जी जो है तलास रहे वही है कोई चोका लगा ले जैसे उनके गैस पर किसी ने पानी डाल दिया है बिना बरसाद की लगड़ी गीली हो गई है पहला चोका प्रदान का होना चाहिए अरे कितना सोवाग है अपना कि मुनिराज को दान देने का अवसर मिल रहा है लोग तरस्ते हैं एक आरदान एक ऐसा दान ए जिसकी चर्चा प्रतिवी पर नई स्वर्गों में भी हुआ करती है आरदान एक ऐसा दान है प्रतिमादान कौन कौन करता है मंदिर कौन कौन बन बाता है बताओ उन पे जो है देवा कर पंचास्चर करते क्या कि तुमने पचास प्रतिमा देदी तो क्या नामे जो है तुमारे उपर पंचास्चर तुमारे घर पे कर दिये जाए लेकिन जिस घर में एक मुनिराज का भी दियार हो जाता है सोचो की कितनी महिमा है प्रतिमा तो वो देब भी कर सकता है विराज्मान प्रतिमान तो जो है तिरेंचकती का जीप भी जो है बना सकता है अपने पैरों से वो करके और चित्र बना दे उनके सामने या रहाध ना करने लगे नहीं तो गेट पे बैटके सुरच्छा कर सकता है पहले नरक में भी वफनबासियों के वहां प्रतिमाएं है लेकिन मुनी राज को आहार देने के लिए मनुस्य परियाए चाहिए उच्छ कुल चाहिए देश कुल जाई सुद्धा जब तक ये नहीं है तब तक एक गिरास तुम रख नहीं सकते कोई सोचे मैं बहुत पैसे वाला हूं मुनी राज को दान दे दूँगा आर मैं चोका और राजा कहता है कोई चोका नहीं लगाएगा मैं मुनी राज को हार दूँगा लेकिन पुन्न चाहिए तीप्र तब एक गिरास मुनी राज के हाथ में आपने पूरी तैयारी कर ली चपन पकवान बना लिये लेकिन पुन्न नहीं है मुनी राज आ रहे हैं रास्ते में यंतराय बापिस लोट गए आपके घर में पहुँच गए प्रिवेश कर लिया सारा सब कुछ आपने पहले गिरास दिया पहले गिरास में यंतराय आ गया बिना पुन्न के आप मुनी राज के हाथ में नहीं रख सके कितने बड़े तुम पैसा हो चा कुछ भी हो पैसे से मुनी राज को नहीं खरी सकते पैसे से तुम आहर पुन्न चाहिए इस सोवाग समझना चाहिए जिन घर में चोका नहीं लगा है वे घर घर नहीं क्या है आचेर भगवन ने उसको जो है समसान और चिडिया घर की उपमादी है सोचो जहां आप तीरत आपको जाना पड़ता है लेकिन ये चलते फिरते तीरत आपके यहां पर आए है जहां संत के चरण पड़ जाते है वे इस्तान तीरत हो जाता है जिस घर में आहार होते हैं वहां दरिदरता दुख तकली बीमारी आदी जो है पर चोका तो लगा रहे हैं हाँ भईया माराज आ गए है तुम चोका लगा ले ना अभी नहीं अभी जो है ना परसो देख से संडे को संडे को लगाएंगे हर कोई चोका संडे को देना चाता है च्छे दिन माराज भूके रहो और नहीं तो आज कल क्या हो गया है फाविष्टार होटल जो है कहाँ धरमसाला धरमसाला काई के लिए है है आहर के लिए के रहने के लिए मैं एक जगए गया 40 किलो मीटर चल के आया उस गाउं में 200 घर मैं पहुँचा साम को सुबह का चला साम को पहुँचा 40 किलो मीटर चल के आया बोले कि चौका महाराज जो है धरमसाला में लगेगा मैंने कि मैं धरमसाला में नहीं लेता हूँ बोले बिवस्ता नहीं है मैंने कि 40 किलो मेटर चल के आए तो 15 किलो मेटर पर दूसरा गाओ वहाँ चल जाओ बोले ठीक है महाराज और बैसे मैं सोच के आए ती तीन दिन रुकूंगा लेकिन जो है क्या करें आपत पड़ी है गले उसको निवाना तही जैसे तैसे कर कुरूई के और किसी की ससुराल थी वहाँ और वो भी चांदी चोकवालों की और भी महराज आ गया है तो भी ख़वर पहुची तो भी चोका लग दिया अब बोले कि महराज दो चार दिन रुखो मैंने की एक दिन की विवस्ता नहीं है तुम दो चार दिन की बात करते हो चतुर मास में भी ये तो भी कोरोना चल रहा है नहीं जिस घर में एक वार आर करता हूँ दुबारा नहीं जाता हूँ मेरे को तो रोटी खा नहीं है कहीं भी खला दो उससे कोई फ़र लेकिन घर में चोका लगेगा आपके पढ़नामों में बिशुती होगी ये तुमारा दान नहीं है मंदिर में लग रहा है वाँ चोके में जो है अब यहां तो माराज आर कर रही है एक गिरास दिया नमोस्तु माराज भग गई अब ये करेगी अब वो जैसे तैसे कर रही है हाई हाई करते करते जो है लगी पड़ी है अब वो हाई हाई करके माराज को हार बना, हाई हाई करके जो हार दिया जा रहा है, फिर पता चल लगे माराज को भी हाई हाई हुआ है, जैसे परणामों से दोगे, अब एक छुडा रहे हैं, एक दूसरे, कटोरी छिनना है, वो चार मेला है, अब जैसे परणामों फिर करें माराज गुस्सा कर रहे हैं, तुमने गुस्से में दिया तो माराज गुस्सा कर रहे हैं, अब वो चार मेला हैं, जी जी तुम नमक लिया ही हो, जी जी तुम बूरा लिया ही हो, जी जी तुम फिटिकरी लिया ही हो, जी तुम सरप लिया ही हो, अब पता ही नहीं है कौन सी पुडिया में क्या रखा है अब बूरे की जगे तुम जो है क्या ना में उसमें सरब डाल रहे हो अब खीर जो है रही हो रही है पता ही नहीं है अम्मा नहीं कौन सी पुडिया में क्या रखा था ड़ गया आज तो बड़ी स्वाधिश्ट मनने जी आज तो दूद पता नहीं काय का दूद था जो आज तो फसूकर दे रहा है नमक की जगे फिटकिरी इचोका नहीं है अब घर में तुम्हारे चोका लगा है तुम भखके जाओगे कहा घर में चोका लगा है बच्चों को संसकार पड़ेंगे यदि एक बार बच्चे ने जिसने आर देख लिया है तुमने उस किरिया को पचास साल के लिए जीवन्त कर दिया कभी इसको मौका मिलेगा तो देखेगा कि हाँ मेरे घर में चोका हुआ था है देखने का कितना प्रवाव पड़ता है देने का कितना अरे इस जनम की बात देखिए इस जनम में देखेगा तो कभी न कभी तो याद आई जाएगा अरे राजा स्रियांस ने जो है पूर भवों में दिया था और जो है उस भवों में याद आ गया तब आहर दे लिया रही तो पूर भम्मे नहीं देते तो कर दे लिए उनको भूंके रहना पड़ता लेकिन आज सिर्यान सनात का नाम किसी धीवाल पे नहीं लिखा उन्होंने आहार दिया था और आज हर व्यक्ति के दिल में लिखा हुआ है उनका नाम कई गाओं में देखो कई मेला जो है रोच चोका कोई सादू आ जाए चोका लगाती है और बड़े माहराज आ गए पैसा ले लो मुझसे चोका लगाएंगे हम लड़ रहे हैं वो तुम्हारा दान नहीं है जो ऐसा भेद करता है कि मैं बड़े माहराज का लगाऊंगा आचारी का लगाऊंगा उनका लगाऊंगा मेरे माहराज का लगाऊंगा वे उनका कोई दान नहीं है ना वो भक्त है जो ऐसा भेद भाव करता है जिन मुद्रा में क्योंकि ये मुद्रा जिनेद्र वग्वान की मुद्रा है और भक्त उसे कहते है जिसके अंदर भेद भाव नहीं होता वह भक्त कहलाता है कोई सादू आ जाए छोटा हो बड़ा हो प्रवचन करना जानता हो नहीं जानता हो बस जिन मुद्रा है हमें तो जिन मुद्रा की चरिया का पालन कराना है ऐसा भक्त होता है अपने जीवन में और एक आहार करा दो आहार कराने में चारोई दान समाईत हो जाते हैं इस चलते फिरते तीरते हैं आज के संत कल के अरिहन तो होंगे संत जहां पर जाते हैं, इतिहास नया रचाते हैं, मुठी बर्यदी खाते हैं, तो दोनों हात लुटाते हैं इन संतों के सम्मानों में, जिस रोज कमी आ जाएगी, सच कहता हु यारो, दुनिया उसी रोज मिठ जाएगी इन संतों के जो है आज कोई भी सादू है हमें कभी भी भेदभाव न करके कोई भी सादू हो जिसके हाथ में संयम का उपकरण है ऐसे हमें सादू की चरिया का निर्भा करना चाहिए अपने आपको सोभा के समगना चाहिए और चोका जो है घर में ही आदी जो है लगाना चाहिए वही चोका कहलाता है ये तो चलो अभी कोरणा आदी विवस्ता अली अलग बात है बाकी का और उत्सा पूरवग यदि समाज में पचास घर भी है एक एक घर में भी एक एक दिन चोका लगे तो भी जो है इसालों में नंबर आएगा लेकिन किसी के कहने पे लगाया है तो वो तुम्हारा ध्यान रखना एक बात ध्यान रखना माल खाएंगे आपका कल्याण करेंगे अपना हस के खिलाओगे पुन मिलेगा रो के खिलाओगे माल भी जाएगा पुन्ड भी नहीं मिलना मजबूरी में खिलाओगे तो माल भी गया पुन्ड भी नहीं मिलना इसलिए जो है उस्साह पूर्बत अपना सौभा के समझ कर हमें मुनिराजों के जो है अहारदान, औशतीदान, अवेदान शास्तदान आदी जो है करना चाहिए और चोथा दान है अनुवे दत्तीदान अपने जीते जी मरने के बाद चावी के गोच्चे सब को छोड़ने है लेकिन अपने जीते जी क्या बगुओं को सब समलवा दो कि और दिच्चा आदी जितने भी तीर्थंकर आदी होते है वे सब अनुवे दत्तीदान अपने जीते जी आदिनाद भगवान ने अपने पुत्रों को बोलाया उन्हें सब को राजपाट देकर दिच्चा लेली यह अनुवे दत्तीदान कहलाता है इस प्रकार से जो है यह दान है और जो चार प्रकार का दान कहा है यह पात्रों में जो है दिया दाता है अभी माताजी ने कहा कि कोई भी हम अपने आप से जो है दान आज के दिन दान जरूर करना जैसे भी आपके अपनी सामर्त के अनुसार आप चार प्रिकार के दान ठीक है ना जो चार भेद चाहें आप सम्दत्ती दान में करो पात्र में करो करुणा में करो लेकिन आजकर एक चीज और बता दो दो मिर्ट में माताची आजकर एक दान और चल रहा है बहुत जवरजस्त रक्त दान महादान एह रक्तदान नादान इह दान नहीं है क्योंकि सरकार कह रही है रक्तदान करो, पहले खून खराब कर रही है और फिर एर रक्तदान करो रक्तदान किट्नी दान काई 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 का ट्रांसफर होता है जो पता नहीं तुमारे जो है आज का लीवर आँखेदान रख आँखेदान कर दे तो पताओ फिर अभी तो तुमने आँखेदान कर दी और अगले जनम में नेतरदान करने के पाद अगले जनम में घूम रहे हैं अब बताओ बच्चा जो जरम से ही अंदा पैदा हुआ है कहां गई उसकी आँखे क्योंकि पहले उसने आँखों का दान दिया अब वो दान आँखे क्यों नहीं मिली क्योंकि मास दान करने का तुम्हें क्या मिलेगा मास दान दिया है मास दान का कुछ मिलेगा क्या तो ये खून दान, हट्टी दान, क्लीवर दान, किट्नी दान, आख दान, एर्ज, जो है, ये मास दान है, और इनका दान देने का कहीं कोई वर्णन नहीं है, इसलिए अपने सरीर का कोई भी पार्ट, दान में नहीं देना, इतना ध्यान रखना, ये दान नहीं कहलाता है, आपने रख्ट दान दिया, अरे खून का ही तो रिस्ता है, दूसरा खून चड़ गया, जिसको खून चड़ गया है, वो आहार नहीं दे सकता, जिसके सरीर में कोई दूसरे पार्ट साधी लग गये है, वो आहार नहीं दे सकता, क्या, जिसकी जो है, आप बैसे, भगवान महावीर ने कहा है कि उप्चार कीजिए, आप जैसे भी जो भी हो सकता है उसे, बचाने का प्रियास कीजिए, और यदि नहीं बचने की उंबिद है, तो उसे नमुकार मंतर सुना कर उसके पढ़नामों में निर्मलता लाइए, लेकिन ऐसा नहीं कि अपना हाथ अपना बुकाट कोट की उसके लगा दो, ये दान नहीं कहलाता है, तो इन चीजों का हमें बिसिस करके जो है, कुछ लोग मैं नहीं बता दी, बांकि तुम क्या करोगे मेरे मेरे मेरे, तो इस प्रकार से ये दान आदी जो है, आचेरी भगवन ने गरंतों में इस प्रकार से बढ़नान अपने सी जितना हो सके, अच्छे करें, दान उत्सा पूरुबक करें, आज जितने लोग भी यहां पर बैठे हैं, अपने सक्ती के अनुसार, दान आदे, माता जी को आहरदान, पात्रों को दान करें, सास्त्र दान दें, जो संग में माता जी के पीछी कमंडल आदी जो है, क्या? कि सादूओं के उपकरन आदी जो है, इनकी विवस्ताएं आदी जो है, कहना नहीं पड़े, अपने आपको जो है सास्र देंगे, आपकी साड़ी की विवस्ता हम करेंगे, आपका जो है बिहार हम कराएंगे एक महीने तक, आपके जो है चौके जो है पांच दिन हम लगाएंगे, ये पुन्ड कमाने का अबसर है, आजकल इट पत्त्रों में पैसा लगाने पर जुड़े हुए, बंदो जितना जो भी दान करेगा, दान दो में होता है, दो नंबर में, पर दो नंबर का नहीं होना चाहिए, इत्ता ध्यान रखना, और जो है त्याद एक नंबर में, उसमें आप कोई भी जो है, रिस्वत आदी कुछ भी चलने वाली नहीं है, बोलो महावीर भगवान की आज, एक और आपको एक सूचना वर देते हैं, आज से कुछ एक ऐसी योजना बनी है, मेरे भावना है, कि यह प्राशीन मंदरों को, यहाँ पर जो है, एक मिट बेटा, यहाँ पर जो प्राशीन मंदर है, तो ऐसी योजना कुछ बनाई जा रही है, कि पूरे साल के अंदर बावन रविवार होते हैं, हर रविवार को हर कॉलोनी से एक ना एक गाड़ी आया करेगी, वहाँ पर गाड़ी लगबा जाएगी, और वहाँ से गाड़ी आया करेगी, बच्चों को, बड़ों को, सब को ले कर आएगी, जितने हमारी पाट साला खुली है, उन बच्चों क रुपे दोड़ने की जगे कम इन जे भी छेत रहें इन मंदरों की सुरच्छा रहेगी तो उसमें जो है एक-एक मोहले से एक-एक गाड़ी आये करेगी एक-एक रविया ऐसे बावन संडे के लिए बावन लोगों की हमको आवस्यक्ता रहेगी एक साल में एक बार नंबर आय का जो है ऐसे बावन लोगों को जोड़ देंगे तो जिससे ये विवस्ता ये मंदिर कम से कम लोग निकल रहें ठीक है विवस्ता हैं लेकिन कम से कम मंदिर सुरच्छित रहें ये भावना है मेरी और यहाँ पर सादू संत जो है आते रहें और जो है मैं तो यही कहता हूँ कि ऐसी विवस्ता हो जाएं कि आपको कॉलोनिया छोड़ छोड़ के फिर बापस यह आना पड़े बोलो महावीर भगवान कीजिए बोलो नमाई सागर जी महराज जे कीजिए आप देख रही है तीर्थंकर चैनल जैन्धर्मकाउद घोष ऐसे ही लेटस्ट अब्नेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए तीर्थंकर चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को